आप सभी लोगों का welcome करता है एक नई वीडियो में। तो फ्रेंड्स, काफ़ी दिनों बाद वीडियो आ रही है हमारे चैनल पे, तो किसी कारणवश हम वीडियो आपके लिए नहीं ला पाए नर्सरी की। तो आज हम फिर से स्टार्टिंग करते हैं, हर रविवार को आपके लिए नर्सरी की वीडियो लाई जाए। और आज हम आपको दिखाते हैं कि आज कहाँ से नर्सरी की स्टार्टिंग हम कर रहे हैं। तो आप देख लीजिए, ये है गमले, जो कि यहाँ पे गमले बनते हैं, आप देख सकते हैं। और इनके रेट भी हम पता करेंगे। तो चलते हैं यहाँ के ओनर से बात करते हैं। स्टार्टिंग कितने से है?
स्टार्टिंग है शुरू बड़ा वाला या छोटा वाला?
छोटे से स्टार्टिंग 40 से स्टार्टिंग है।
छोटा 40 रुपये का भी है,
40 रुपये का जो है उसका क्या रेट, वो कितने इंच का गमला है वो?
वो 10 इंची का है।
अच्छा, 10 इंच का।
12 इंची का 50 रुपये का है, 14 इंची का 70 रुपये।
और अच्छा, और उसके ओके।
उसके बाद 16 इंची का पड़ेगा आपको 150 रुपया। इसी हिसाब से सर।
सही, गमले के लिए मसाला बन रहा है।
हाँ, गमले के लिए मसाला बन रहा है।
तो जैसा कि आपने देखा है कि यहाँ पे गमले के आपको रेट बता दिए हैं। तो आप इस तरह से किसी भी नर्सरी से आपको एक आइडिया लग जाएगा कि किस रेट पे गमले मिलते हैं यहाँ के, जो कि मैंने माली से बात आपकी करवाई है। तो आप एक आइडिया लगा लें और इसी तरह से आप कहीं से भी गमले खरीद सकते हैं। तो इस पे चलते हैं। ये देखिए, ये है प्लांट, जो है सर्दियों वाले प्लांट है, यानी कि विंटर वाले प्लांट हैं। तो इस प्लांट का जो नाम है वो है साल्विया। तो साल्विया कई कलरों में मिल जाता है, जो कि रेड आप देख रहे हैं, और फिर इसमें येलो कलर भी आते हैं, वाइट भी आता है, कई कलर आते हैं। तो मैं आज आपको सिर्फ रेड कलर दिखा रहा हूँ, क्योंकि बाकी जो कलर है बहुत ही कम नर्सरियों पे देखने को मिलते हैं। तो आप देख सकते हैं काफ़ी खूबसूरत, और एक स्टिक निकलती है जिस पे रेड कलर का फ्लावर लगता है। बाकी अगर आप येलो में लेते हैं तो येलो कलर के फ्लावर आप 3-4 कलर लेके काफ़ी अच्छा जो है कि डेकोरेट बना सकते हैं अपने घर पे। तो इसको देख सकते हैं, ये जो प्लांट है ये नर्सरी पे आपको 40 रुपये प्लांट मिल जाएगा। 40 रुपये, 50 रुपये, बस 10 रुपये का फ़र्क होता है। और इस प्लांट की ज़्यादा कुछ केयर नहीं होती है, बहुत ही आराम से ये प्लांट आप ग्रो कर सकते हैं। आप इसे मिट्टी के गमले में लगा दें, प्लास्टिक के गमले में ना लगाएं। और अगर आप बागवानी में काफ़ी आपको एक्सपीरियंस है तो आप फिर प्लास्टिक के गमले भी यूज कर सकते हैं। तो ये देख सकते हैं, इस तरह के आपको ये प्लांट नर्सरी पे देखने को मिल जाएंगे।
तो ये प्लांट आप बाय कर सकते हैं कहीं पे भी जो आपके आसपास नर्सरी हो, या फिर आप गूगल मैप पे सर्च मारें कि आपके पास जो है कि आपके घर के पास कौन सी नर्सरी, तो आपको वहाँ का एड्रेस मिल जाएगा, तो आप बाय कर सकते हैं। बाकी अगर मेरी बताई हुई नर्सरी पे आप आना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं यहाँ का एड्रेस दे दूँगा, तो आप आ सकते हैं। बाकी आप देख सकते हैं कितने खूबसूरत प्लांट जो हैं इस समय आए हुए हैं नर्सरियों पे। तो अभी हम चलते हैं दूसरे प्लांट के तरफ। आपने ये प्लांट देख लिया है, काफ़ी अच्छा प्लांट है। तो हम चलते हैं नेक्स्ट प्लांट के तरफ। तो नेक्स्ट प्लांट ये देख सकते हैं, इसको कहते हैं पिटूनिया। तो आप देख सकते हैं ये कई कलरों में आपको मिल जाते हैं और कई शेड भी इस पे होते हैं, जैसे कि रेड देख सकते हैं, फिर ये येलो, मतलब कई कलर आपको देखने को मिल जाएंगे। फिर ये देखिए पर्पल कलर हो गया, रेड हो गया, और फिर जो गुलाबी कलर पे जो कि हल्का सा वाइट से इसके जो किनारे हैं वहाँ पे, तो ये देख सकते हैं ये है रेड, और ये 20 रुपये प्लांट है। तो देख सकते हैं ये कुछ ज़्यादा रेट नहीं है, 20 रुपये प्लांट है। और अभी जब ये फरवरी या मार्च का समय होगा तो ये प्लांट आपको नर्सरी पे 10 रुपये मिल जाएंगे। और शुरू में स्टार्टिंग में कुछ ज़्यादा रेट रहता है। ये देखिए वाइट कलर है, तो कुछ समय मतलब जैसे ही अक्टूबर का समय होता है तो ये प्लांट आपको नर्सरी पे 50 रुपये या फिर 40 रुपये मिलते हैं। और जैसे ही लास्ट का सीज़न आता है ना, अब फरवरी या मार्च का, तो ये प्लांट सस्ते हो जाते हैं, क्योंकि फिर इनका जो है टाइम ख़त्म हो जाता है। फिर भी आप ये प्लांट को घर पे लाके लगा सकते हैं, क्योंकि ये अगर आप इनकी थोड़ी केयर करते हैं तो अप्रैल और मई तक ये प्लांट सरवाइव कर जाते हैं। फिर ज़्यादा धूप के कारण ये प्लांट जो होते हैं ख़राब हो जाते हैं। तो आप जो है कि फरवरी या मार्च में प्लांट ले सकते हैं। बाकी अगर अप्रैल में लेते हैं तो फिर आप इसको 15-20 दिन ही प्लांट चला सकते हैं। फिर इनके जो फूल है ना, जो फूलों का साइज़ वो छोटा हो जाता है और प्लांट तेज़ धूप में नहीं रह पाते, मर जाते, क्योंकि ये सर्दियों के प्लांट है, इसलिए इनका जो समय होता है वो अगस्त से चालू होता है और अप्रैल मई तक ये चलते हैं प्लांट। तो आप 6-7 महीने इन प्लांटों को एंजॉय कर सकते हो। मई जून में ये प्लांट पूरी तरह से ख़त्म हो जाते हैं। फिर इनकी नई सीडलिंग की जाती है अगस्त से और फिर ये विंटर में पूरे विंटर चलते हैं। तो आप इन प्लांटों को बाय कर सकते हैं और इसकी बास्केट बनाएं तो काफ़ी अच्छा लगता है, काफ़ी हैवी फ्लावरिंग होती है। और ये फिर देखिए ये है सदाबहार।
तो इस समय इनका देखिए ऑफ सीजन है, तो इसलिए इसमें छोटे छोटे से जो फूल आए हुए हैं। बाकी सदाबहार आप जब भी लगाएं तो जब गर्मियों का समय होता तब लगाएं तो काफ़ी अच्छी फ्लावरिंग होगी। तो ये प्लांट भी आप बाय कर सकते हैं। और ये देखिए पूरे साल भर चलता है। बस इसकी आपको कुछ ख़ास बात का ध्यान रखना, जैसे कि इसमें ओवर वाटरिंग बिल्कुल भी नहीं चाहिए। ये प्लांट बहुत ही नाजुक होता है, इसको ज़रा सी ओवर वाटरिंग होती है तो ये प्लांट ख़राब हो जाता है। तो इसलिए आप इसको कम ही ओवर वाटरिंग करें। इसकी मिट्टी जो है गमले की सूखी रहे बिल्कुल, तो ये प्लांट सरवाइव करेगा। बाकी इसकी जो देसी वाली वैरायटी आती है सदाबहार की, तो उसको आप चाहे जितना पानी दे। देख सकते हैं गमलों की मिट्टी सूखी हुई है, देख सकते हैं सारी मिट्टी सूखी हुई है, तो ये सूखी मिट्टी में ही सरवाइव करते हैं। और इन्हें पानी बस हर दूसरे तीसरे दिन थोड़ा पानी देना होता है। तो बस आज की वीडियो यहीं तक थी। आपको कैसे लगी वीडियो, अगर अच्छी लगी हो तो लाइक करें और इसी तरह की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब रखें ताकि नर्सरी की आने वाली आप कोई भी वीडियो मिस ना कर सकें। और वीडियो कैसे लगी, वीडियो के बारे में आपकी राय जानकारी हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। तो जल्दी आपसे मुलाकात होगी एक नेक्स्ट वीडियो में। तब तक अपना ख्याल रखिए, अपनी बागवानी का ख्याल रखिए और हमें दीजिए इजाज़त। जल्दी मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।